बहुत सालों से मैं बैंगलोर के एक कॉलेज में कंप्यूटर एप्लीकेशंस के मास्टर्स पढ़ रहे छात्रों को कंप्यूटर साइंस पढ़ा रहा हूँ। मैंने कई छात्रों के साथ बात की है और यदि आज वे सभी को याद नहीं रह सकता हूँ तो कुछ की यादें मेरे दिमाग में बसी हुई हैं। यह उनके उद्देश्यों की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे सभी श्रेष्ठ थे, बल्कि कुछ उनमें कुछ बहुत अलग था। मेरे पहले बैच में वहाँ एक बहुत ही उज्जवल लड़का था, जिसका नाम हसन था। वह लंबा, हाथसम और बहुत अच्छी याददाश्त वाला था। वह एक धनवान परिवार से आया था, जहाँ वह एकमात्र बेटा था। प्रारंभ में मैं उसके अस्तित्व के बारे में कुछ नहीं जान पाया, मुख्य रूप से इसलिए क्योंकि वह बहुत ही अक्सर उपस्थित नहीं रहता था। मैं आमतौर पर दिन की पहली कक्षा लेता हूँ, जो सुबह नौ बजे को या उसके बाद की दस बजे की होती है। मैं इस समय को पसंद करता हूँ, क्योंकि इस समय छात्र ताजगी से और बहुत ध्यानपूर्वक होते हैं। कभी कभी हसन कभी कभी प्रकार से उपस्थित होता, खासकर अगर कक्षा का परीक्षण या परीक्षाओं के दौरान। मैं अधिधान की अधिभागता में उससे अधिक मिलता था। वह प्रवेश के कमी के लिए ऐसे बेग करता था कि मेरे लिए नहीं कहना बहुत कठिन हो जाता था। कभी कभी मुझे गुस्सा आता और मैं उसे कहता, नहीं, मैं आपको प्रवेश नहीं दे सकता, यहाँ अनुशासन होना चाहिए। हाँ मैडम, वह माफ़ी माँगता, मुझे क्षमा करें, आगामी सेमेस्टर से मैं निश्चित रूप से आपकी कक्षा में आऊँगा। क्या आप इस बार मुझे क्षमा नहीं कर सकती? गलती से हो जाती है, माफ़ी मांगने का काम हमारा है, आपने ही हमें यह सिखाया है। मैं बड़ी देर तक गुस्से में नहीं रह सकता था। शिक्षकों को आमतौर पर वे छात्र जिन्होंने नियमित रूप से कक्षा नहीं जाने के लिए गुस्सा आता है, लेकिन अगर प्रवेश की कमी उनके अंतिम परीक्षा में दिखाई दे रही होती है तो वे सूरज के सामने बर्फ़ की तरह पिघल जाते हैं। एक अच्छे शिक्षक हमेशा अपने छात्र के लिए सर्वश्रेष्ठ की इच्छा करेगा, हालाँकि मुझे सहमत है कि अनुशासन भी बहुत महत्वपूर्ण है। क्योंकि वह बहुत तेज था, हसन हमेशा परीक्षा में पहले वर्ग में ही आ जाता था। हालाँकि प्रत्येक सेमेस्टर की प्रारंभ से पहले हर बार यह नाटक हसन के साथ दोहराया जाता था। मैं गुस्सा हो जाता, डराता और आखिरकार मान लेता। हर बार हसन अपनी प्रवेश रिकॉर्ड में सुधार करने का वादा करता और एक सप्ताह के लिए सभी कक्षाओं में आता, फिर वही पुरानी कहानी फिर से होती। हर बार उसके अनुपस्थित होने के लिए उसके पास एक अलग कारण था। दुखद तरह से वे मेरे लिए हमेशा सच्चे लगते थे। एक दिन मुझे उसकी कहानियों से थक गया और उसके माता पिता को बुलाया। आपका बेटा एक तेज छात्र है, वह अभिमानी नहीं है, लेकिन अनुशासनहीन है। यदि वह समय समय पर कक्षा में आता और प्रयोगशाला में हिस्सा लेता तो मुझे यकीन है कि वह रैंक प्राप्त कर सकता है। मैंने उसे मनाने की कोशिश की, लेकिन मुझे उसे मनाने में सफल नहीं हो सका। अगर आप इस मामले को और गंभीरता से देख सकते हैं तो मैं बहुत खुश होऊँगी, क्योंकि यह उसके जीवन को प्रभावित करेगा, मैंने उनसे कहा।
हसन के पिता काफ़ी व्यस्त थे और मेरे शब्दों को बहुत ही गंभीरता से नहीं लेते थे। उन्होंने कहा, जब तक वह अच्छा कर रहा है तो मेरे लिए ठीक है, क्योंकि किसी आवश्यक उम्र के बाद बच्चे अपने माता पिता की बात नहीं सुनते। बस, जीवन ही उन्हें सिखाएगा। लेकिन उनकी माँ आँसू थे। मैडम, मैंने माँ के तौर पर विफल हो गई हूँ। वह मेरी सुनते ही नहीं है। वह पूरी रात संगीत सुनकर और दोस्तों के साथ चैट करता है। वह सुबह छह बजे सो जाता है। वह किसी क्लास में कैसे आ सकता है? वह मेरे कहे हुए कोई ध्यान नहीं देता और मुझसे कहता है कि मैं हमेशा वही बातें दोहराता हूँ। इस मीटिंग में उनके माता पिता के बीच एक बहस हो गई। उनके पिता ने कहा, तुम माँ हो, तुम्हारी ज़िम्मेदारी है कि उसे सुधारो। तुम्हें उसके साथ अधिक समय बिताना चाहिए। मैं बहुत व्यस्त हूँ। तुमने फेल कर दिया। उनकी माँ ने कहा, तुम पिता हो, लड़कों को कंट्रोल करना मुश्किल है। आप मर्द से मर्द की तरह उससे बात कर सकते हैं। पैसे कमाना ही जीवन का ही एक हिस्सा नहीं होता। इसका परिणाम स्वरूप बहस जारी रही और मीटिंग नतीजाहीन समाप्त हो गई। हसन ने अपने पाठशाला का सीमा बहुत आगे बढ़ाया और फिर भी पहले वर्ग में ही पास हो गया। वह अच्छे लड़का था। वह आया और मुझे धन्यवाद दिया। मैडम, आपने तीन सालों तक मुझे पढ़ाया। आपकी दयालु हृदय के कारण मुझे मेरा सभी प्रावधान मिल सका। मैं चाहता हूँ कि सभी शिक्षक आपकी तरह हों। मैंने हँसी ली। इंशाअल्लाह हम फिर मिलेंगे।